पास यहां पर अबलेबल है जो फेडिंग थे हमारे हैं अलगी पहला टैग जो करने जा रहे हैं और फ्रेंसेट टैग है तरह पढ़ रहे हैं सिर्फ इस वज़े से पढ़ रहे हैं क्योंकि हो सकता है कलको काम गरतो है आपके सामने कोई पुरानी HTML फाइल दिखे, कोई site किसी ने पुराने तरीके से बना रखिए, वो आपके सामने आए, otherwise, as per the HTML 5.0 standard, ये tag बिल्कुल भी allowed नहीं है, मतलब, normally कोई programmer अब यूज तो नहीं करता, sorry, पहले भी warning सी थी, कि आप इस tag का यूज ना करें, वो क्यों ना करें, मैं वो भी बताऊंगा, बट पहले हम इस tag पे काम करें, ये सिर्फ इसली बताया जा रहा है, because कई पुरानी website पर आप encounter आप देखो, तो हो सकता है कि ये tag लग और अगर ही किसी designer ने लगा हुआ है, तो उसका alternative क्या है, उसकी जगह पर क्या लगा सकते है आज की, आज की नेटमी को खेले, जो काम आप अब कर रहे हैं, वो बहुत सारे और तरीके हैं करने के, ठीक है, सबसे पहले तो frame set का मतलब क्या है, कि आपकी window को, मतलब आपकी HTML page क मतलब मैं यह चाहता हूँ कि suppose करो मेरे पास एक HTML file है, उसके अंदर कुछ content मुझे display करना है, बड़ वो content मेरा multiple HTML file से आ, मतलब 2-3 HTML file है, उनके अंदर कुछ content लिखा हुआ है, उनको combine करके मैं एक अपनी HTML file में बनाना हूँ, जैसे अगर पहले की बात करें, तो हम क्या करते है तोप लेवल का एक menu होता है, तोप लेवल, मतलब HTML में top पे क्या रखना है, normally हम top पे रखते थे, कि menu define कर दो, और एक छोटा सा banner लग जाए, photograph से अच्छी सी लग जाए, जिससे कि banner content display पर आजे, फिर left side, left वाले side में भी हम कुछ menus जाल देते थे, और बीच वाले, center side में बच suppose को मेरे 10-15 pages हैं, मुझे menu हर page पे चाहिए होता है, अब या तो मैं menu का code बार-बार write करूँ, या फिर हमने कहा था कि आप frame set यूज कर लो, कि menu की अलग से HTML file बनाके, उसे अपने frame set के तुरू के include करो, अलग कि आज की data में हमारे पास बहुत सारे options है, हम prefer करते हैं, कि menus अलग फाइल से में ही जाए, so that the active-inactive वाले statuses को भी हम can use कर से, बहुत सारे हैं, but फिलाल अभी इस example में, हम तीन HTML files को combine करके, एक HTML file बना, तो मैं तीन HTML file पहले बनाता हूँ, यह मेरी first HTML file है, जिसने मैं top पे रखना चाहता हूँ, तो मैंने top पे रखने के लिए, HTML file और अंदर body tag कर इवन आप ना भी लिखो body tag content, क्योंकि हम main frame के अंदर body tag बगएरा डाल रहें, तो हम directly भी start कर सकते हैं, कि मैं ul बना रहा हूँ, li define कर रहा हूँ, और li में home, li, li में home, about us, contactors, यह मैंने स्रिफ टॉप के डाल, अगर कोई banner लगाना था, तो मैंने IMG tag के थ्रूँ, कोई banner भी लगा रहें, बड़ा सा मैंने photograph देख ली, और वो मैं अपने banner के पर apply पर देता हूँ, अपने प्रोजेक्ट के लिए यहाँ पर छोटा सा फोल्डर प्रीट कर देता हूँ, यहाँ पर as per standard क्योंकि मैं image उस कर रहा हूँ, so I put the image in IMG folder बनाते हैं, यह पही बरियम images का folder, so IMG or images यह चोईस आपकी हो, कि आपने अपने images का folder का नाम कर रहा हूँ, मैंने photograph यहाँ रहा हूँ, this is 2.jpg, fine तो मैंने आपर लगा दिया, src images slash 2.jpg, यह हमारा एक frame stack बरने हैं, हमें मानते हैं, this I will call as top, मैंने इसको sample folder में ही डाल दिया, so I will call this as top.xhtml, ठीक है, मैंने इसको save as किया, और मैं एक नही बना रहा हूँ, यह एक नही फाइल बना रहा हूँ, this is, मैं एक simple sa text से लिख भी है, this is left side contact, मैंने इसका नाम रख भी है, left.html, और लास्त मेरी 3rd file, जा मैं मैं मेन content रख भी है, this is welcome to, और page, अगें save करते हैं, यह मेरा main content.html, this is our main content.html, तीन files मेरी यहां पर define हुई अभी तर, मेरी sample वाले page के अंदर अगर देखते हैं, तो तीन files define है, left, main content and top, अब इन तीनों को लेकर मैं एक अपनी major file बनाऊँगा, जिसे मैं तीनो frames को include करूँगा, अपने तरीके से, कि मुझे कैसे इसे include करना, कैसे मतलब view किस तरह से रहेगा, जैसे मुझे पूरे top पे क्या रखना है, left रखना है, फिर top वाला रखना है, फिर left पर right में क्या रखना है, main content रखना है, तो हम क्या बनाएंगे, frame बनाएंगे, now main file जो हमारी बनेगे, कि हम उसमें अपना HTML content बगरा, सब कुछ frame बगरा, वो सब कुछ अब हम define करेंगे, तो मैं अपनी main file की पर आता हूँ, now this is my main file, HTML, body tag, अभी आपर हम frame बनाएंगे, so tag हमारे पास है frame set, frame set tag में आप पहले आपर define करते हो, कि आप अपने पूरी frame को कितने rows या columns में divide करेंगे, कितने rows और columns, system एक चलता है, कि इदर आप rows में define करोगे और आप columns, like फिलाल मैं test करने के लिए, अगर मैं define कर दूं कि मैं rows में define कर रहा हूं, और मैं total मेरे पास तीन HTML files हैं, तो मैंने total तीन rows में define करने के लिए, हम rows के bracket में क्या define करते हैं, percentage define करने, कि screen का कितना percent part, first वाली row ले दे लिए, next row कितना percent part ले, 60%, next को दे दी हमने, बीच वाले को, 60%, and pending one is what 20%, तो मैंने पूरी screen को 20, 60 & 20 के ratio में क्या कर दिया, divide कर दिया, 20, 60 & 30, इसका मतलब हो गया कि आप exactly, मुझे क्या देने वाले हो, तीन frame देने वाले हो, और वो तीन frame देने के लिए, अंदर हम time यूज करेंगे, called frame, frame src equals to, मैंने निखा नाम top.whathtml, कि पहले, top.html वाली frame आदे, आप इसका name रखना चाहो, name equals to what top, तो आपने name दाले, आपने name भी बताऊंगा, कहां यूज होगा, ऐसी मुझे 3 चाहिए, आपने name, so I will put top, then I put left, और I will say, then we have main content, तीन frame में आडाल दी, frame set के बताऊंगा, this is my main.html file, इस file को हम run करेंगे, और हम चाहेंगे कि जब इस file को exactly run किया जाए, तो इसके through, मेरी main files, तीन files है, यह तीनों खुलनी चाहिए, जो कि मैंने आप mention कर दिये, कि main के अंदर मैंने 3 rows विवाय बनाई है, 20, 60 & 20, तीन rows में पहली row में top, फिर left और main content हमने आप पर रखनी है, सो अगर मैं अब अपनी main file को open करूँ, तो exactly main file के अंदर जो आप जयाए ताप पर रखनी चाहिए, एक भी नहीं आप ऐगा, तो अज़े नहीं आप आप जूए नहीं आप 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 आप, तो हमने फिलाल इसको तीन रोज में डिवाइड किया था यह फ्रेम सेट एड टैंक के अंदर आया है तीन रोज में डिवाइड किया था तीन रोज में पहली रोज में हमारा एक HTML फाल आ रही है पहली वाली के कंटेंट थोड़े ज्यादा है इसलिए उस क्रॉल को आपको वहाँ पर मिल रहा है आप यह रोखना चाहो यह भी रोख सकते अगर आप फ्रेम सेट यूज कर रहे हो अपने प्रोग्राम में क्योंकि हो सकता है कि बहुत सारे प्राउजर्स आपके फ्रेम्स को स सामने स्क्रीन ब्लैंक आई और कोई भी कंटेंट डिस्प्ले पर नहीं आए तो एक्जाटली क्या डिस्प्ले पर दे थे तो आपको यह नो फ्रेम्स के अंदर हमने कह दिया और बॉड़ी के अंदर जो भी हम देना चाहते है वो देदा इसमें उसे कह रहा हूँ यूर ब् इसा कंटेंट ना कर वो तीसरे वाला जो हमने एक्स्ट्रा कंटेंट लिखा हुआ है प्राउजर डजन कंटेंट डजन सपोर प्रेंट वाज यह मारा प्रेम्स था यहां तक लिर हूँ आज चला अब इसको थोड़ा सा ठीक करने पहले तो जैसे हमें क्या चाहिए था तॉ रोज में डिवाइड होगी और उसके पॉड़े की वान टू त्री रोज डिफान होगी ट्वटी शिक्स्की और पॉट्टी के पॉड़े अब हम आगे करते हमें क्या करना है यह वाला तो टॉप पर ही चाहिए लेकिन यहां पर मुझे दो कॉलम चाहिए लेफ्ट साइड अब ओजिए दो पीट संवरें और वेलकम ट्रो आर पेज मतलब लेफ्ट राइट में आने जागे रोज में आने जागे इस चीज को ध्यान में रखते हो एम पूरी स्क्रीन को अगर देखें तो हम अपनी पूरी स्क्रीन को दो इस तरह से पार्ट में डिवाड़ करेंगे कि हमारे पास exactly है क्या दो रोज है तो हमारी इस तरह से क्या बनेगी दो रोज बनेगी यहां हम तॉप वाला डाल देंगे फाइल अपनी जो टॉप की फाइल है और जो नीचे वाला पोर्शन है इसमें हम फर्दर अबलब दो रोज पहली रो में टॉप वाली फाइल आगे द सो exactly हम क्या करेंगे पहली रोज बिल्कुल ठीक है फ्रेम सेट रोज पूरी स्क्रीन को मैं exactly हम दो रोज में डिवाइड करेंगे ताम और यह बॉटम वान तो दो रोज होगी 20 और बाए 30 बाए 70 के आपने दो रोज बना दो रोज है अब इसके बाद हम इस पूरी रोज को तो दो रोज में तो डिवाइड कर दी है पहली रो में हमने अपनी फोटोग्राफ डाल दी फाइन बर दूसरी रो में हम फिर से क्या डालेंगे फ्रेम सेट ही डालेंगे फ्रेम सेट और यहां पर हम क्या डिफाइन करेंगे फ्रेम सेट और यहां पर हम क्या डिफाइन करे बनाए और ये दो अपने आप किसमें चले जाएंगे, कॉलम्स में चले जाएंगे, तो अब मेरे पास यहां पर दो फ्रेम सेट्स और एक फ्रेम सेट यहां पर और क्लोज होगा, तो अब मेरी स्क्रीन कुछ इस तरह से डिवैड हो की जैसन चाह रहे हैं, यह टॉप रो, ले सेट्स के अंदर ही नेम का मतलब, जैसे अभी तो कीनो का नाम हमने कहा रख दिया, नेम रखता हूँ, मैं इसका नाम सपोस करो, में रखता हूँ, और इसका नाम हमने कहा रखता, लफ रखता, अब देखो, यह तीनो HTML फाइल्स है, अलग-अलग, अलग-अलग का मतलब होत है, चेक करके देखते हैं जलाब, हम अब आउट अस वाले, टॉप वाले पेज पर आ रहे है, हम उसको एडिट करो, अब उसको एडिट करो, तॉप वाले पेज पूल रहो, जा हमने यह कंटेंड लगा होगा, किसी का भी हाइपर लिंक देता हूँ, अहर्द इपोल्स तु आपर देता हूँ, अब मैं आपर एक शोटिसी अवाउटस वाले पाइल बना जेथा हूँ, जिस में कुछ खास लिखनी रहमें, अब प्रस्कंट, इस अब आपर जिकनी रहमें, अब प्रस्कंट, इस ब्सकंट, इस अलो एं एक रच्टमन पाय, तो वाइग कर देता अब इससे होगा क्या अब इसको समझते हैं अमने टॉप वाली फाइल के अंदर अब आपनी में फाइल को देखते हैं कि अब यह तीन अलग लग एच्टेमिल फाइल थी ओपन हूँगी अब अब आउट असके क्लिक करने पर-पास वाला पेज खुलेगा लेकिन वह पेज कहां कुलेगा उसी विंड़्ोग अंदर पुलेगा च्टिवाली हैं मतलब यह दोनों अनठेच रहेंगे अब आउट ब क्लिक करने पर अबाउट इसका कंटेंट उसी के अंदर कुलते हैं वो कहां खुलते हैं वैसे तो अब यह वाली फाइल थी टॉप.html उसी के ऊपर खुला कॉन अब आपर उसे क्योंकि मेरे पास फ्रेम सेट्स बने हुआ है तो मैं इस क्लिक करने पर उस पेज में कुछ चेंज नहीं होगा उसका कंटेंट का खुलेगा में पेज के अंदर कुलेगा sells, main वाले के अंदर क्यों कि हमने क्या दे दिया क्या है? टारिग्ट पी कि हमने कहा की हमारी फाइल में एक लोकेशन है, जिसका नाम की में और वो हमने काहां दिया था हो थे हम यादि में वalition इन फाइल में जब हमने फ्रेम बनाया थे तो इसका क्या रखता था नेम रखता था कॉल में ताकि मैं डिसाइड कर सकूँ कि मुझे कंटेंट तहां कुल रहा हुआ इसके लाब एक लास्ट इसके अंदर कि अगर हमारे पास में.html फाइल की बात कर रहे हैं जहां हमने अभी टार्गेट इकोल लुक्या दिया में दिया सब्सक्राइड कर दिया अपने उपरीलियो कुल रहा का अपने उपरी ना गराद कर रहा था और घो अंधर तो मैं वे और ये अकर उपर एन। कईम हुआ आ पांट कॉल तो लुकू सेय को Has Together यानि अब about us के click करने पर ये वाला पूरा पेज अट जाएगा सार आगा सार इसकी जगह पर डिरेक्ट के आगे about us इसने अपना container किसको बना है पेरेंट पेज को बना है पूरा पेरेंट ही गया किया है रिप्लेस है गście चल्ड पीर टिबु conservatives each cell name location underscore on. अपने प्रड़़ हैं मैं अपर सिर्थ ही प्रलीष है यह उंडर्सकोर, ॉन ब्लाइक i.self इस देपॉल्ष आप ने लोकेशन दे सकते हूं बूकेशन दे सकता है और एक हमारे पस क्या था अटा underscore parent तो चार options थे हमारे पास अपने hyperlink का target define करें अब दिपर हम इसका पहली बार आते है कि हम इसका अब आज की date में if html 5.0 में use क्यों नहीं गरते हैं पहले तो एक page में multiple pages आ देता है जैसे इस page में हमने main.html में 3 pages insert गरते हैं तो exactly इस main.html का purpose क्या है मतलब किस इस तरह का content दिखा रहा है पहले तो क्या होता है देखो आपने कोई file को ली या top left.ht यह page खुल है इस page का क्या purpose है वो इसके view source से बता लग जाए इस page पर right click करो view source इसका html code आता है यह लिख रहाता है तो आपके browser को आपके google को google में जब कोई search करेगा तो उसे page की entity चाहिए कि इस page का purpose कहा है इस page में इस तरह का content लिखा हुआ है इसलिए इसका purpose यह लेकिन जब वो main.html को खोलता है इसका जब वो view source देखता है तो उसे क्या मिलता है exactly उसे मिलता है यह frame set अब frame set उसे क्या बता लगेगा कि exactly किसका है यह जाए तो view page source से frame set मिलता है मतलब उसे एक page से आगे क्या मिलता है चार-पांच links मिलता है अब उन links के contents को identify करें इतना time google के पास मतलब searching के time पे नहीं वो देख पाएगा इसलिए वो in tags क्या करेगा इग्नोरी करेगा तो google पे जब हम कोई साइट सर्च करते हैं हम गूगल पे जाते हैं we search for a site called computer education तो google आपको बहुत सारी websites लिस्ट में देता न अब यह बारी सारी websites किस तरह से लिस्ट में आ रही है कि after computer education का नाम topic क्यों आ रहा है because इनकी website के अंदर इनके accordingly content पढ़ा हूँ इनकी website में content computer education word का जादा है इनकी website बहुत बारी open की गई है बहुत सारे factors होते हैं but out of which जब मैं कहता हूँ कि google को की education के बारे में डूंड के मुझे websites बताओ तो google क्या करता है ब्राउजर अमलब server पे जितनी sites है सब को search करेगा बट पहले वो क्या करेगा फालतू की sites को ignore कर मतलब मतलब वो सारी sites जिन में computer का content ही नहीं है फोड़ दो वो सारी sites जिन में frame set यूज़ है इग्नोर कर दो तो मतलब आपकी site ब्राउजर पे क्या होगी इग्नोर हो इसलिए इसलिए प्रेफरेबल नहीं प्रेफरेबल क्या use ही नहीं होता है html 5.0 शुरू शुरू में तो यह कहा गया था कि आप frame set का use ना करो बट html 5.0 जब हम आगे पढ़ेंगे उसमें पर यह tag क्या इग्नोर ही लिए अगर आप लगाओगे तो इसका output ही produce नहीं होगा अगर आपने अपने पेज को बता दिया कि मैं html 5.0 यूस करने वाला तो वह इस टैक को automatically क्या कर देगा इग्नोर ही कर देगा अलग options दिए गए आपको कि in case अगर आपको लगता है कि यह मुझे ऐसे cases जुरूत पढ़ सकती है कि मुझे अपने page में multiple html files क्या डालना ही पड़े तो उसका modified version हमारे पास available है that is called iFrame iFrame that is called internal flame उसमें क्या होगा पहली चीज़ तो main html में frame set नहीं होगा main html normal html टाइग जैसे normal html file होती है वैसे आप html करना होगे उसमें कहीं पर लगे आपको कि उस html का content डालना है iFrame से डाल लेकिन main तो वही रहेगे न main file exactly same रहेगी कि frame set बगारा नहीं होगा तो ब्राउजर उससमें भी क्या करता है आपकी file में से जो iFrame में उसको ignore करतेगा लेकिन आपका पूरा page ignored नहीं होगा बाकी page का content पड़ा होगा वह ब्राउजर के pointer notice में आजाए तो उसके लिए हमें सिर्फ क्या करना है जैसे हम normally html file बनाते है हम यह आपर लिख रहे है आवर main content कुछ भी और आपने डिफाइन के रहे है अब मैं चाहता हूँ कि कोई frame पड़ा होगा मुझे वह इंप्लोड दो तो tag हमारे पर स्कॉंस है आई फ्रेम आई फ्रेम इंटर्नल फ्रेम इंटर्नल फ्रेम का अट्रिबुट भी होई है src equals to what आपकी फाइल का नाप डारिक्डू जैसे मैंने आपके डाल दिया main content.html यह फ्रेम कितनी विडत वर स्पेस उक्टुपाय करें अब आपने यह बताना है विडत इकोल्स को 200, height equals to what 200.html, it equals to what 200. यह हमारा new.x.gmk file. फ्रेम से इकुल हिया को हमारी main file में वेगी that is new यह new file है और अंदर क्या खुल गया देखो यह आई फ्रेम को किसी और पेज का कंटेंट आपने खोल लिया ब्राउजर अभी क्या करेगा आई फ्रेम को भी टैंक्स को इग्नोर ही करेगा लेकिन अब उसको इतना बता ना इस पूरे पेज को कंसेडर करना है सिर्फ यह वला पोर्शन क आपको कभी लगे भी कि आपको मुल्टिकपाइज इंग्नोर करनी है तो आप आइफ्रेम यूजर आप यूजर आप यूट्यूब देखते हो आपने उसमें कोई भी वी वीडियो आपको अच्छा लगा अब ये वीडियो मुझे अपनी अपनी साइट के अंदर डालना है अब ये वाला वीडियो मुझे अपनी एच्टेमल पेज में डालना है तो इस वीडियो को डालने के लिए आप जाओगे तो आपको क्या करना है आई फ्रेम की जगह पर अगर मुझे ये वला सारा टैक समझना नहीं है तो आइकन इंक्लूड दस यूरक जो मैंने अभी फाइल डाली थी काल्ड एक्सेमल में कंटेंट की जगह पर एक्सेमल की जगह पर मैं क्या डाल रहा हूँ वो यूटूब का यूरड़ा हूँ अब मैं अपनी एक्सेमल फाइल चेक करता हूँ इस न्यूवाद और प्रेंट आफिजव सेता अबागि परोड़ा आफिए यूट अभी एकन आफिश्यान पिसका अब्लाभए यूट सप्पोरड़ नहीं है यूरी रखली केलिच चाहिए न्यूए वीच्छ आफिश्याओ चेक टीश्याओ अप्धियू कर्द लिए कर आफिए मैं शूला थे बिल्ग धर कैनल लाह राइस दूला हि कि चूल भी नातम alltidय sudah बहादा कि खाया कि बुल शुल प् fan यूदुब के अदिशनल पारामेटरस है यूदी एक परी डाले रिक्टाइब यूदुब यूदुब पार यूदुब यूदुब यूदुदुड अब मेरे पास आ जाए घ्टरनल सोर्स पाईल आपको लगे लिए तो को एक्सटरनल फाइल मुझे लगता है कि लिए लिक मेरे पास है जिसे मुझे उच्टलूड करना है तो उसके लिए हमारे पास आप अपनी html फाइल में कहीं पर भी क्या डाल सकते हो आई फ्रेम ऐसा आसी से उसके पर पाइल लोकेशन डाल सकते हो उसको जो भी वीडियो होगा वीडियो यह कोई फाइल कोई html फाइल वाटवर इस वह आपर दिस्पेश पर आज़ा अधिक तर हम आई फ्रेम ही करने जाएंगे अणिस कंप्लीटली twitter